हेलो फ्रेंट्स वेल्कम टू माय चानल यह मेरा यह कैट्टेस है में मैलारिया तो यह देखें रूट इतनी अच्छी से बॉंड हो गई है इसमें पफ्स भी बहुत सारे निकल रहे हैं और इसमें लगा हुआ था यह छोटी से पॉंट में मतलब पॉली बैग में लगा हुआ है और ये बज़ी वाली मिट्टी ये बलकुल सैंड वाली स्वायल हुती न वही है तो इस तरह से मैं यह होल कर ले रहे हूँ इसमें ऐसे करके और इससे यहां पर रख करके थोड़ी से मिटी इसकी की लूज करूंगी वह पृस्ट ऑप फिर से से इसमें शिप्ट कर दूं आपको काटे चुब ना जाए तो इस चीज का ध्यान रखिएगा इस तरह से हम इसे रिपॉट कर देंगे इसके बेबी पप्स भी इसमें काफी निकल रहे हैं देख रहे हैं आप यह तो इस तरह से आप इसमें क्या है यह देखिए इस तरह की इट के टुकडे चुट- से अच्छा रहता है और आप ही कोर्वे से बचाएंगे कि को रा पहुत पढ़ रहा है हमारे हों तो काफी पढ़ रहा है है तो हम उताखंड में ही सितारगंज में रहते हैं पर temperature ठालमत रहता है और ठंड dripping जैदा रहती है आज मेनी डालूंगी क्योंकि अल्रेडी मिटीज की मोहिश्चर था इसमें इस तरह से रिपॉर्टिंग हो गई तो आप भी अभी कैक्टस को पहले तो बात तो डिस्टर्ब मत कीजिएगा अगर थोड़ी सी दिकत हो रही है तो चलो ठीक है रिपॉर्ट कर दीजिएगा कोई दिक पूल आते हैं बहुत खूबसूरत लगते हैं तो यह मेरा चोटा सा वीडियो है अब के लिए तो फ्रेंट्स नई जनकारी के साथ नई वीडियो के साथ फिर मिलेंगे और कोशिश कीजिएगा इसे मिटी के पाउट में लगाएं इस तरह के इससे की जो इसमें अगर एक्स कीजिएगा के लिए अच्छा होश आता है तो सारे सारे होने चाहिए इससे कि निकलने में कई पानी निकलने में कोई दिक्केत ना हो, ट्रेने सिस्टम बहुत अच्छा होना चाहिए, गंबले का भी और मिठी का भी, ठीक है, तो इस तरह से आप लगाईएगा, तो मार्च में ये बहुत मार्च अप्रहर में बहुत फ्लाबरिंग करता है, काफी-काफी फूल आते हैं, तो ये पाँच बेवी पाप्सिस में आ रहे हैं, जब फूल खिलते हैं ये लोकलर के तो बहुत सुन्दर लगता है, टिनी-टिनी फूल खिलते हैं, अच्छा लगता है, तो प्रेंट्स नहीं जनकारी के साथ, नहीं विदी के साथ भी मिलेंगे, अब तो गाटिंग करते रहे हैं अच्छा ये, बाई बाई